जय श्री राम ट्रेडर भाइयों, आज के दिन मार्केट में किस तरह से काम किया गया, आइए मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो सिंपली मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूं, उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं। यदि आप भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना होगा। चलिए मैं आपको बताता हूं कि वे कौन-कौन सी बातें हैं। तो सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे रूल नंबर वन में आपको एक रूल सेट करना है कि आपको प्रत्येक दिन जो है एक से दो ट्रेड लेना है, आपको इससे अधिक ट्रेड लेना ही नहीं है। अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप इसके अलावा जो है एक और ट्रेड ले लेते हैं, तीन ट्रेड भी ले लेते हैं तो वह चलेगा, लेकिन आपको तीन ट्रेड से अधिक आपको किसी भी दिन लेना ही नहीं है। मार्केट चाहे जो है किसी भी डायरेक्शन में चला जाए, आपको लेना ही नहीं है। दूसरा जो आपको करना है, डिसिप्लिन आपको हमेशा मेंटेन रखना है। डिसिप्लिन कहने का मतलब है आपको सेगमेंट को डीएक्टिवेट कर देना है, यानी कि किल स्विच को एक्टिवेट कर देना है। और तीसरा, तीसरा जो है आर आर रेशियो, आपको लॉस लेना है। जो लॉस होगा आपका प्रीवियस डे का जो प्रॉफिट होता है उससे अधिक नहीं होना चाहिए आपका लॉस। लॉस हमेशा प्रीवियस डे के बराबर हो या फिर उससे कम हो तो आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाएंगे, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाएंगे। और इस पिक्चर के माध्यम से मैं आपको समझाने का यही प्रयास कर रहा हूँ कि देखिए, लोग जो, कोई भी व्यक्ति जो है दिन भर काम करता है तो उसको जो है एक दिन की मजदूरी जो है इससे कम ही मिलता है। अगर आपको एक दिन की जो मजदूरी होती है अगर मिल जाता है तो आपको खुशी पूर्वक जो है अपने ट्रेड को ट्रेड से एग्जिट हो जाना है और सेगमेंट को डीएक्टिवेट कर देना है। इस तरह से आप काम करेंगे तो आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाएंगे, अन्यथा आप नहीं बन पाएंगे। यही एक मात्र रास्ता है प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने का। तो चलिए समझते हैं चार्ट पर और कितना प्रॉफिट हुआ है कितना लॉस, उसे भी मैं डिस्कस कर दूंगा। तो सिंपल नहीं, आज के दिन देखेंगे बैंक निफ्टी जो है काफ़ी अधिक गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिला, इसमें काफ़ी अधिक गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिला। और चार्ट को सिंपली समझते हैं कि चार्ट कहना क्या चाहता है। प्रीवियस डे का चार्ट यदि आप देखेंगे तो मार्केट में क्या हुआ है, कंटिन्यू जो है डाउन साइड का मोमेंटम मिला है, यानी कंटिन्यू फॉल ही हुआ है। तो देखिए मार्केट में कभी भी इतना अधिक फॉल हुआ है तो आपको इसके अगेंस्ट में तो कभी नहीं जाना चाहिए। अगर अगेंस्ट में जाते हैं तो आपको क्विक एंट्री लेना है और क्विक एग्जिट भी कर लेना है, यानी कि स्कैल्पिंग जो है आप बेस्ट रहेगा। अगर आप होल्ड, होल्ड करके बैठेंगे तो आपको लॉस हो जाएगा। तो वैसे हुआ ही आपको डाउन साइड के डायरेक्शन के अनुसार ही चलना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मार्केट जो है ओपनिंग देते ही डायरेक्ट जो है डाउन साइड में आने लगा। तो आपको पता है कि जो जनरल रिटेलर होते हैं पिछले दिन अगर डाउन साइड में प्रॉफिट नहीं बनाए होंगे तो आज सिंपल ही इस कैंडल को देखते हुए अपना एंट्री बनाएंगे और उनका स्टॉप लॉस ऊपर होगा और मार्केट क्या करेगा, इनका स्टॉप लॉस हिट कर देगा। तो यहाँ पर देखिए उनका स्टॉप लॉस हिट कर देगा, वह भी थिंकिंग है, और मार्केट ऊपर ऊपर भी जाएगा, डायरेक्ट नीचे तो आएगा नहीं। तो मैं यहाँ पर एक ऑफ साइड का ट्रेड लिया था, मैं ओवरऑल तो इसमें तीन ट्रेड ले लिया हूँ, लेकिन मुझे बेनिफिट जो है एक ट्रेड से ही मिला है। तो चलिए मैं आपको पोजीशन में पोजीशन में आप देख सकते हैं यहाँ पर फाइनली जो है कितना बेनिफिट है। उसके बाद से ऑर्डर बुक में मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर देख सकते हैं पुट में यहाँ पर एंट्री था दो सौ तिरसठ पे एंट्री था और 260 पर एग्जिट में हो गया हूँ। तो यानी तीन पॉइंट का इसमें लमसम चार पॉइंट का स्टॉप लॉस है। दूसरा Nifty 50 में लिया गया था, 111 पे मैं बाई किया था और 105 पे मैं एग्जिट हो गया, तो इसमें भी लॉस को बुक किया गया। तो और इसमें देखिए लॉस जो है आपको हमेशा लेना है तो काफ़ी छोटा-छोटा लेना है, लॉस जो है आपको हमेशा कम लेना है, प्रॉफिट जो है अधिक लेना है। तो इसमें देखिए ये कॉल वाले में मैं एंट्री किया था, टाइमिंग देखेंगे नौ पच्चीस बीस में और एग्जिट मेरा है नौ तीस में है। यहाँ पर इसको होल्ड किया गया था, तो इसी की वजह से यहाँ पर मुझे पंद्रह पॉइंट मिल पाए हैं, ये होल्ड करने की वजह से मिला है। तो यहाँ पर नौ पच्चीस देख सकते हैं कि नौ पच्चीस में तो मेरा एंट्री था, यानी कि इस कैंडल पे एंट्री था, तो और उसके बाद से नौ तीस में एग्जिट हुआ है, यानी कि ये जो कैंडल देख रहे हैं ये जो सबसे हाई में गया है, ये जो कैंडल हाई में सबसे गया है, इसी कैंडल में एग्जिट हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि एग्जिट भी मैं काफ़ी सही जगह पर किया हूँ, क्योंकि देखिए मार्केट में ऊपर स्टॉप लॉस है नहीं और मार्केट का ट्रेंड भी यहाँ पर डाउन साइड में ही है, तो मार्केट के अगेंस्ट में जो भी लोग जाएंगे उनका लॉस ही होगा। तो यहाँ से देख सकते हैं वही वाला ये जो है लंबा सा डाउनफॉल देखने के लिए मिला है, ये देख सकते हैं ये जो डाउनफॉल मिला है इसी की वजह से मिला है।